हेलो एवरीवन, आज यार हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे क्या चीज़, Irrational numbers के बारे में, ठीक है। हम पढ़ेंगे यार कि आखिर Irrational numbers होते क्या हैं, ठीक। साथ ही साथ यार उनका प्रूफ देखेंगे कि कैसे आप एक नंबर को, ठीक है, कैसे आप एक नंबर को डिड्यूस करते हो, एक प्रूफ देते हो कि यार वो एक Irrational number है, ठीक है। तो यार सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको ये बता दूँ, अगर आप चैनल पर नए हो तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और पसंद आए तो यार लाइक ज़रूर करना, ठीक है। और अगर कोई डाउट रह जाए तो कमेंट सेक्शन में पूछना ना भूलें, ठीक है। स्टार्ट करते हैं यार। Irrational numbers का मैंने क्या लिखा है, numbers which are non terminating, ठीक है, जो टर्मिनेट नहीं होते। टर्मिनेट का मतलब क्या होता है, एक जगह पे जाके एंड नहीं होते, ठीक है। नॉन टर्मिनेटिंग और non repeating, non repeating decimals, ठीक है, यानी वो जो नंबर जो नॉन रिपीटिंग डेसिमल्स होते हैं उनको क्या कहते हैं हम लोग, हम उनको कहते हैं Irrational numbers, ठीक है। जैसे उनका एग्जाम्पल आप ले सकते हो under root two, under root three, under root six, ठीक है। अंडर रूट टू जो है वो कोई एक सीक्वेंस नहीं बना रहा, ठीक है, वो कोई सेट ऑफ नंबर जैसे वन अपॉइंट सेवन में वन पॉइंट फोर समथिंग ऐसे करके जीरो पॉइंट करके आता है ना, जीरो पॉइंट वन फोर टू ऐसे, वो एक सेट के बाद वापस से रिपीट होता है, ठीक है। लेकिन यार अंडर रूट टू में ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, वो one point four one four one one four मतलब कोई एक सीक्वेंस नहीं बना रहा, राइट। इस तरीके के नंबर को हम क्या कहते हैं, हम इन इस तरह के नंबर को कहते हैं Irrational numbers, ठीक है, Irrational numbers. पाई, ठीक है, पाई भी एक Irrational number है। आपको पता होगा आप ऐसे वैल्यू तो पाई की वैल्यू कितनी देते हो, ट्वेंटी टू बाई सेवन देते हो ना, लेकिन ट्वेंटी टू बाई सेवन ये एक रैशनल नंबर है, राइट। क्यों है? क्योंकि ये पी अपॉन क्यू फॉर्म में है और यहाँ पे q not equal to zero है, राइट। लेकिन पाई जो है वो एक Irrational number होता है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक। यार आखिरी में मैंने ये जो लिखा है ना, q plus minus q dash, ठीक है, ये तो आपको पता होगा q क्या होता है, रैशनल नंबर होता है, राइट। क्या होता है, रैशनल नंबर, ठीक है। और q डैश क्या होता है, Irrational number होता है, ठीक है। कोई भी रैशनल और Irrational number के सम या, ठीक है, डिफरेंस को हम क्या कहते हैं, वो किस तरह का नंबर होगा, वो एक Irrational number होगा, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए। जैसे हम एग्जाम्पल में इनका उठा सकते हैं, जैसे एग्जाम्पल में क्या उठा सकते हैं कि मान लीजिए कोई Irrational, कोई रैशनल नंबर है टू, ठीक है, और उसको हमने प्लस माइनस कर दो आप अंडर रूट टू के साथ, तो two plus minus under root two, ठीक है, ये किस तरह का नंबर है, ये एक Irrational number है। क्यों Irrational number है, ठीक है, क्योंकि इनकी वैल्यू कोई डेफिनेट नहीं है, ठीक है। आप two plus one point four one four one one four ऐसे करके जो निकाल रहे हो डेसिमल के बाद, ये किस तरह का नंबर है, नॉन रिपीटिंग है, ठीक है, नॉन रिपीटिंग है, तो ये किस तरह का नंबर हो गया, Irrational number हो गया। जैसे एक और एग्जांपल उठा सकते हैं, पी अपॉन क्यू फॉर्म में ले लिया हमने two upon three plus under root three, ठीक है, ये किस तरह का नंबर है, ये भी आपका Irrational number है, ठीक है। इसको अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। अब आते हैं इनके मल्टीप्लिकेशन में, ठीक है, किसमें, मल्टीप्लिकेशन में। मल्टीप्लिकेशन का मैंने लिखा है, डिवीजन का नहीं लिखा है, लेकिन यार आपको इतना तो पता ही होगा डिवीजन क्या होता है। Multiplication with a number and its and a reciprocal, ठीक है। क्या होता है मल्टीप्लिकेशन बेसिकली क्या होता है, एक नंबर होता है, मान लीजिए वन अपॉइंट टू हो गया, और उसके अगर मैं नहीं, ये ज़्यादा अच्छा एग्जांपल नहीं है। जैसे एग्जांपल उठा क्या सकते हैं यार, क्या उठा सकते हैं हम लोग, जैसे मान लीजिए हमने लिखा टू डिवाइडेड बाई थ्री, ठीक है, तो ये बेसिकली है क्या, two into reciprocal of three से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, टू को किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, रेसिप्रोकल ऑफ थ्री से, ठीक है। तो ये किस तरह का नंबर हुआ यार, ये भी एक मल्टीप्लिकेशन हुआ, राइट, इतना आपको पता होना चाहिए। अब मैंने यार क्या उठाया, रैशनल और Irrational को उठाया है, तो मैं क्या करता हूँ कि मैं इसको, ठीक है, ये एग्जाम्पल ही हटा देता हूँ, ठीक है, ये तो आपके बेसिक कॉन्सेप्ट नर्सरी वाले हैं, ठीक है, क्लियर कर दिए मैंने, लाइक जरूर कर देना, ठीक है। क्या यार Irrational, मतलब एक रैशनल नंबर ले लिया हमने टू अपॉन थ्री और उसको मल्टीप्लाई कर दिया अंडर रूट थ्री से, राइट, तो ये किस तरह का नंबर हुआ, ये एक Irrational number हुआ। लेकिन अगर एक रैशनल नंबर जीरो ले लें और उसको किसी भी Irrational number, ठीक है, Irrational number से मल्टीप्लाई कर दो तो आंसर तो जीरो आएगा, और जीरो किस तरह का नंबर होता है, वो एक रैशनल नंबर होता है। क्यों? क्योंकि उसमें ये जो है, ठीक है, पी अपॉन क्यू फॉर्म में है, जहां where Q is not equal to zero, Q is not equal to zero, ठीक है, ये आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। क्यू कब होगा, जब वैल्यू जीरो हो, और Irrational कब होगा, हर केस में, ठीक है, मतलब कोई भी रियल नंबर जब Irrational number से, ठीक है, कोई भी रैशनल नंबर Irrational number से मल्टीप्लाई होता है तो वो किस तरह का नंबर बनता है, वो हमारा बनता है एक Irrational number, ठीक है। यहाँ पर आते हैं, ये क्या है यार, ये है आपका Q1 dash plus Q2 dash, ठीक है, माइनस भी लगा लो खुद से, ठीक है, लिखा ही हुआ है। क्या है यार, अंडर रूट टू ले लीजिए एग्जाम्पल में और plus minus under root three ले लीजिए। मैंने Q1 और Q2 लिखा है, माइंड you अलग अलग नंबर है, ठीक है। अगर सेम नंबर होंगे और उनके जस्ट एडिटिव इनवर्स से आप ऐड कर दोगे या सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो वो किस तरह का नंबर होगा, वो जीरो हो जाएगा, और जीरो क्या होता है, एक रैशनल नंबर होता है, ठीक है, ये आपको पता ही होगा, ठीक है। तो ये किस तरह का नंबर है, ये एक Irrational number है, ठीक है। इनके प्रूफ को देखेंगे, प्रूफ बाय कॉन्ट्राडिक्शन क्या है, प्रूफ बाय कॉन्ट्राडिक्शन में देखेंगे। Irrational number एक और दूसरा Irrational number, ठीक है, दो अलग अलग Irrational number के प्रोडक्ट को क्या कहते हैं हम लोग, उनके प्रोडक्ट भी एक Irrational number होता है, ठीक है। जैसे आप अंडर रूट फाइव उठा लो और अंडर रूट सेवन उठा लो, ये किस तरह का नंबर है, ये अंडर रूट थर्टी फाइव है, ठीक है। अंडर रूट थर्टी फाइव किस तरह का नंबर है, Irrational number है, ठीक है। यहाँ तक अच्छे से नोट कर लीजिएगा और लाइक करना ना भूलें। यहाँ तक तो लिख ही लिया होगा, अब मैं जल्दी से इसको मिटाऊं। पिछली वीडियो में भी आवाज़ चेंज की थी, इसमें भी कर देंगे, ठीक है, <laughs> मन कर रहा है यार और कुछ नहीं, ठीक है। अच्छे से नोट कर लिया होगा, नहीं नोट किया तो आपकी गलती है, इतनी देर पॉज करके नहीं रख सकते फोन। ऑनलाइन पढ़ेंगे, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, लेकिन पॉज नहीं करेंगे, हैं? कोई भी डाउट हो यार जरूर कमेंट सेक्शन में पूछना, मैं उसको अगले वीडियो में या तो उठा लूंगा, ठीक है। एक अच्छे से मतलब डाउट क्लियरेंस होगी तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है, आपको पूरा माहौल लगेगा जैसे आप कोचिंग में पढ़ रहे हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यार इनके प्रूफ में, ठीक है, प्रूफ विद कॉन्ट्रडिक्शन क्या पढ़ेंगे हम लोग, प्रूफ, प्रूफ विद कॉन्ट्राडिक्शन, ठीक है। कॉन्ट्राडिक्शन का मतलब क्या होता है? किसी चीज को झुटला देना, ठीक है। मतलब हम पहले तो मानेंगे, ठीक है, पहले हम एक Irrational number उठा लेंगे, ठीक है, और हम उसको मान लेंगे कि यार ये रैशनल है, ठीक है, फिर हम उसको प्रूव कर देंगे कि देखो भाई जब अगर रैशनल होता तो ऐसा ऐसा होता, लेकिन ऐसा ऐसा नहीं है, तो ये क्या है, ये एक Irrational number है, इसको प्रूव करेंगे, ठीक है। तो इससे पहले आपको एक थ्योरम पता होनी चाहिए यार। थ्योरम क्या है आपकी, थ्योरम क्या है आपकी, थ्योरम है if P be a prime number, ठीक है, पी क्या है, पी एक प्राइम नंबर है, क्या है, पी एक प्राइम नंबर है, ठीक है, and a is a positive integer, ठीक है, ए क्या है, आई प्लस, ठीक है, एक पॉजिटिव इंटीजर है, और वो कहता है, थ्योरम क्या कहता है, अगर p divides a square, ठीक है, that implies p divides a, ठीक है, क्या कहता है, अगर p divides a square that implies p divides a also, ठीक है। थ्योरम क्या होती है, थ्योरम बेसिकली क्या कहता है कि अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो ऐसा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है, एक सेट ऑफ रूल्स के लिए कहते हैं, ठीक है, उसको हम थ्योरम कहते हैं। एक्सियम क्या होता है, एक्सियम तो पता ही होगा कि यूनिवर्सली एक्सेप्टेड ट्रूथ, ठीक है, हम लोगों ने मतलब मान लिया कि भाई लाइन सीधी होती है तो सीधी होती है, उसका कोई प्रूफ की जरूरत नहीं है, ठीक है, वो एक्सियम हो गया, ठीक है। लेकिन ये थ्योरम है, ठीक है, इसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा, ये बहुत जरूरी है, ठीक है यार। अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा था यार कि एक थ्योरम पढ़ी थी ना, कौन सी थ्योरम पढ़ी थी कि अगर पी स्क्वायर, ठीक है, पी स्क्वायर नहीं यार, <laughs> ठीक है, पी अगर कोई प्राइम नंबर है और वो डिवाइड कर रहा है किसको, ए स्क्वायर को, ठीक है, अगर वो पी ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो डैट इंप्लाइज पी ए को भी डिवाइड करेगा, ठीक है, पी ए को भी लिख देता हूं डिवाइड करेगा, ठीक है, करेगा, करेगा, ठीक है, करेगा, ठीक है, पी ए को भी डिवाइड करेगा। ये हमारी थ्योरम है। इसके थ्रू हम लोग कॉन्ट्रडिक्शन थ्रू इसको प्रूव करेंगे कि अंडर रूट टू क्या है, अंडर रूट टू हमारा एक Irrational number है, क्या है, Irrational number है। तो सबसे पहली चीज क्या है कि यार कि सबसे पहले तो हमें एक अजम्पशन लेना है कि अंडर रूट टू एक रैशनल नंबर है, क्या है, let under root two is a rational number. हमने क्या अजम्पशन लिया है, under root two is a rational number, that implies under root two को हम लोग पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, तो मैं उसको मान लेता हूं ए अपॉन बी, ठीक है। अंडर रूट टू कितने बराबर है, अंडर रूट टू बराबर है ए अपॉन बी, ठीक है। ए अपॉन बी कैसे, कि उनका common factor none other than one है, ठीक है, वन के अलावा उनका कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, ठीक है। ये हमने ले लिया कि अंडर रूट टू है ए अपॉन बी और एक रैशनल नंबर है, ये एक अजम्पशन है, ठीक है, अजम्पशन है। हमने अजम्पशन क्यों लिया, क्योंकि ताकि हम कॉन्ट्रडिक्शन थ्रू इसको प्रूव करें, ठीक है, प्रूव करें कि क्या है, अंडर रूट टू एक Irrational number है। अब अंडर रूट टू बराबर ए अपॉन बी हो गया, that implies कि हम लोग लिख सकते हैं इसको, हम लोग क्या लिख सकते हैं? ए स्क्वायर बराबर टू बी स्क्वायर हम लोग ए स्क्वायर बराबर टू बी स्क्वायर लिख सकते हैं राइट तो हम लोग यार अगर ए स्क्वायर बराबर टू बी स्क्वायर लिख सकते हैं तो हम लोग ये भी तो लिख सकते हैं कि यार टू डिवाइड्स हम लोग क्या लिख सकते हैं? टू डिवाइड्स ए स्क्वायर ठीक है? अगर टू डिवाइड्स ए स्क्वायर है तो थ्योरम के थ्रू हम लोग ये भी लिख सकते हैं कि टू डिवाइड्स ए राइट हम लोग ये लिख सकते हैं ना टू डिवाइड्स ए जब अगर टू डिवाइड कर दे रहा है ए को, ठीक है टू किसको डिवाइड कर दे रहा है? टू डिवाइड कर दे रहा है ए को, यानी यार टू जो प्राइम नंबर है, वो कॉमन वो एक फैक्टर है ए का, ठीक है। अब यहाँ पे रुक जाओ, ठीक है। अगर टू ए को डिवाइड कर रहा है तो हम लोग ट्वाइस ऑफ़ समथिंग लिख सकते हैं, यानी हम लोग ए को लिख सकते हैं कि ए बराबर two times of any constant c ठीक है। और सी कैसा है? पॉजिटिव है। क्यों? क्योंकि हमने यार अंडर रूट टू एक पॉजिटिव लिया है और ए अपॉन बी के थ्रू लिया ठीक है। हमने पॉजिटिव स्क्वायर किया, ठीक है। तो ए बराबर टू सी हो गया। ए बराबर अगर टू सी हो गया तो अगर ए बराबर टू सी हम इस वाली इक्वेशन में डाल दें, ठीक है, इस इक्वेशन में डाल दें हम लोग तो हम लोग लिख सकते हैं, हम लोग क्या लिख सकते हैं, बी स्क्वायर बराबर टू सी स्क्वायर, ठीक है। आप डाल के कर लेना, ठीक है, कैसे होगा, फोर ए स्क्वायर मतलब फोर ए स्क्वायर नहीं होगा, फोर सी स्क्वायर बराबर टू बी स्क्वायर होगा, और यहाँ से टू टू कट जाएगा, ठीक है, टू टू कट जाएगा, तो ये होगा बी स्क्वायर बराबर टू सी स्क्वायर, ठीक है। बी स्क्वायर बराबर अगर टू सी स्क्वायर हो गया, that implies two divides b, ठीक है, टू क्या है, टू डिवाइड्स, ठीक है, two divides b, that implies two divides b square, that implies two divides b कर देंगे। क्यों कर देंगे? ऊपर थ्योरम पटकी हुई है, इसी थ्योरम को हर जगह उठा के पटक देना है, ठीक है, इसमें कुछ नहीं सोचना है कि क्या हो रहा है, ठीक है, टू डिवाइड्स बी, ठीक है, अगर टू ए को भी डिवाइड कर रहा है, बी को भी डिवाइड कर रहा है, that implies two is a common factor for A and B, that implies जो हमने अभी अजम्पशन माना था कि यार अंडर रूट टू एक रैशनल नंबर है जो ए अपॉन बी है, जिसका एक कॉमन फैक्टर क्या है, बस वन है, वो गलत निकला, ठीक है। तो क्या हुआ, that implies under root two is an irrational number, irrational number, ठीक है, अंडर रूट टू क्या हो गया, एक Irrational नंबर हो गया। इस तरीके से हमने कॉन्ट्राडिक्शन थ्रू प्रूव किया कि जो हमने अजम्पशन माना था यार कि अंडर रूट टू एक रैशनल नंबर है, और रैशनल नंबर कैसा है कि उसका बस common factor in its simplest form क्या निकलेगा, हमारा जो सिंपलेस्ट फॉर्म में निकलेगा वो है कॉमन फैक्टर वन, लेकिन कॉमन फैक्टर वन नहीं है, वो क्या हो रहा है, वो हमारा आ रहा है टू भी, ठीक है, टू अगर आ रहा है तो अजम्पशन गलत है, अंडर रूट टू एक Irrational नंबर है, ठीक है।
हाँ अगर आपको यार ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में सबको शेयर करना, ठीक है। आज के लिए तो बस एक ही क्वेश्चन उठाया है मैंने प्रूफिंग का, एक सारे क्वेश्चन उठा लेंगे एनसीईआरटी के, ठीक है, एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चन उठा के कर दिए जाएँगे। लेकिन वीडियो को यार अंत तक जरूर देखा करो, हर वीडियो को, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर ठोकना और कोशिश करना ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करो, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.